मेरे प्रिय एक सो चालीस करोड़ परिवार जन दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र और अब पहुत लोगों का भी प्राय है कि जन संख्याय की दुर्श्टी से भी हम विश्व में नंबर एक पर है इतना बड़ा विशाल देश एक सो चालीस करोड़ देश कि मेरे भाई बेहन मेरे परिवार जन आज आजहादी का पर्व मना रहे हैं मैं देश के कोटी कोटी जनों को देश और दुनिया में भारत को प्यार करने वाले भारत का सम्मान करने वाले भारत का गवरों करने वाले कोटी कोटी जनों को आजहादी के इस महान पवित्र पर्व की अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं मेरे प्यारे परिवार जन पुझ्य बापु के नेत्रुत्व में असयोग का अंदोलन सत्याग्रण की मुमेंट और भगत्सी सुखदेव राजगुरु जैसे अनल गिनत वीरों का बलिदान उस पिड़ी में शायद ही कोई व्यक्ति होगा जिसने देश की आजहादी में अपना योगदान न दिया हूं मैं आज देश की आजहादी के जंग में जिन जिन ने योगदान दिया है बलिदान दिये है त्याब किया है तपस्या की है उन सब को आदर पुर्वग नमन करता हूं उनका अभिनंदन करता हूं आज पंदर आगस्त महान क्रंतिकारी और अध्यात्म जीवन के रुशितुल्य प्रणेता स्वी अर्विंदों की एक सो पचासवी जेंती पूर्ण हो रही है ये वर्ष स्वामी दायानन सरस्वती के एक सो पचासवी जेंती का वर्ष है ये वर्ष रानी दुर्गावती के पांसोमी जन्व सती का बहुती पवित्र आउसर है जो पुरा देश बड़े धाम दुम से मनाने वाला है आ ये वर्ष मिरा भाई भक्ति यूग की सिर्मोर मिरा भाई के पांसो पचीश वर्ष का भी ये पामन पर्व है ये वार जो 26 जन्वरी हम मनाएंगे वो हमारे गणतंत्र दुएस की पच्चत्तरवी वर्ष गांट होगी अनेक प्रकार से अनेक आउसर अनेक संभावनाएं राष्ट निर्माण में जुटे रहने के लिए पल पल नई प्रेरना पल पल नई छेतना पल पल सपने पल पल संकल्प शायद इससे बड़ा कोई अवसर नहीं हो सकता मेरे प्यारे परिवार जन इस बार प्राकृतिक आपदा ने देश के अनेक हिस्सों में अकल्पनियां संकट पैदा किये जिन परिवारों ने इस संकट में सहन किया है मैं उन सभी परिवार जनों के प्रती अपनी संवेधना प्रगट करता हूं और राज्य केंद सरकार मिल करके उन सभी संकटों से जल्दी से मुक्त हो करके फिर तेज गती से आगे बढ़ेंगे कि मिस्वात दिलाता हूं मेरे प्यारे परिवार जनों पिछले कुछ सप्ता नौर्थ इस्ट में विशेश कर मनिपूर में और इंदुस्तान के भी अन्ने कुछ भागों में लेकिन विशेश कर मनिपूर में जो हिंसा का दोर चला कई लोगों का अपना जीवन खोना पड़ा मां बेटियों के सम्मान के साथ खिलवार हुआ लेकिन कुछ दिनों से लगातार शांती की खबरे आ रही है देश मनिपूर के लोगों के साथ है देश मनिपूर के लोगों को पिछले कुछ दिनों से जो शांती बनाए रखी है उच शांती के पर्व को आगे बढ़ाए और शांती से इस समाधान का रास्ता निकलेगा और राज्यों और केंद्र सरकार मिल करके उन समझाओं के समाधान के लिए भरपूर प्यास कर रही है करती रहेगी मेरे प्यारे परिवार जनों जब हम इतिहास की दर्म नजर करते हैं तो इतिहास में कुछ पल ऐसे आते हैं जो अपनी अमीर छाप छोड़कर के जाते हैं और उसका प्रभाव सब्यों तक रहता है और कभी कभी शुरुआत में वो बहुत छोटा लगता है छोटी सी घटना लगती है लेकिन वो अनेग समस्याओं की जड़ बन जाती है हमें याद है हजार बारा सो साल पहले इस देश पर आकर्मा हुआ एक छोटे से राज के छोटे से राज राजा का पराजय हुआ लेकिन तब पता तक नहीं था हजार भारत को हजार सार की गुलामी में फसा देगी आर हम गुलामी में जगरते गए जगरते गए जो आया लूडता गया जो जिसका मन चाहा हम पे आके सवार हो गया कैसा विप्रित काल रहा होगा हजार साल का मेरे प्यारे परिवार जनो गटना छोटी क्यों नहों लेकिन हजार साल तक प्रभाव छोड के रही है लेकिन मैं आज इस बात का जिक्र इसलिए करना चाहता हूँ कि भारत के वीरों ने इस कालखंड में कोई गुभाग ऐसा नहीं था कोई समय ऐसा नहीं था जब उन्होंने देश की आजाती के लोग को गलता न रखा हो बलिदान की परंपरा न बनाएको माभारती पेडियों से मक्त होने के लिए उठ खड़ी हुई थी जंजिरों को जग्जोर रही थी और देश की नारी शक्ती देश की वासकते देश के किसान देश के गाउं के लोग मद्दूर कोई हिंदुस्तानी ऐसा नहीं था जो आजादी के सपने को लेकर के जीता न हो आजादी को पाने के लिए मर मिटलने के लिए तयार होने वालों की एक बड़ी फोस तयार हो गई थी जेलों में जबानी खपाने वाले अनेक महपुरोष्ट हमारे देश की आजादी क्यों गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए लगे हुए थे मेरे प्यारे परिवार जनो जन चेतना को वो व्यापक रूप त्याग और तपस्या का वो व्यापक रूप जन जन के अंदर एक नए विश्वाज जगाने वाला वत्पल आखिर कर 1947 में देश आजाद हुआ हजार साल की गुलामी में संजोय हुए सपने देश वाचिये पूरे करते हुए देखे साथियों मैं हजार साल पहले की बात इसलिए कह रहा हूँ मैं देख रहा हूँ फिर एक बार देश के सामने एक मोका आया है इस ऐसे कालखंड में हम जी रहे हैं ऐसे कालखंड में हमने प्रवेश किया है और यह हमारा सवहाग्य है कि भारत के ऐसे अमरित काल में, ये अमरित काल का पहला वर्ष है, या तो हम जवानी में जी रहे हैं, या हम माभारत की गोद में जन्म ले चुके हैं, और ये कानखन मेरे शब्द लिख करके रखे, मैरे प्यारे प्यरिवार जनों, इस कानखन में जो हम करेंगे, जो कदम उठाएंगे, जितना त्याग करेंगे, तपस्या करेंगे, सर्वजिन हिताए सर्वजिन सुखाए एक के बाद एक फैस ले लेंगे आने वाले एक हजार साल का देश का स्वननिम इतिहास उससे अंकुरित होने वाला है इस कालखन में होने वाली घटमाए आगामी एक हजार साल के लिए इसका प्रभाव पैदा करने वाली है गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकला हुआ देश पंच प्राण को समर्पिद हो करके एक नए आत्म विश्वास के साथ आज आगे बढ़ रहा है नए संकल्पों को सिद्ध करने के लिए वो जी जान से जुड़ रहा है मेरी भारत मा था जो कभी उर्जा का सामर्थ था लेकिन राख के धेर में दबी पड़ी थी वो भारत मा एक सो चालिस करोर देश वास्यों के पुरसार थे उनकी चेतना से उनकी उर्जा से फिर एक बार जागर्थ हो चुकी है मा भारती जांगर्थ हो चुकी है और मैं साब देख रहा हूं दोस्तों यही काल घंडे पिछले नव दस साल हमने अनुबह किया है विश्व भर में भारत की चेतना के प्रती भारत के सामर्थ पती एक नया आकर्षन नया विश्वास नई आश्या पैदा हुई है और यह प्रकाश पुंज जो भारत से उठा है वो विश्व को उसमें अपने लिए जोती नजर आ रही है विश्व को एक नया विश्वास पैदा हो रहा है हमारा सवभाग्य है कुछ ऐसी चीजे हमारे पांस हैं जो हमारे पूर्वजों ने हमें विरास्त में दी है और वर्त्मान कारखंडे गड़ी है आज हमारे पांस देमोग्राफी है आज हमारे पांस देमोक्रेसी है आज हमारे पांस दाइवर्सिटी है देमोग्राफी देमोक्रेसी और डाइवर्सिटी की ये त्रिमेणी भारत के हर सपने को साकेर करने का सामर्थ रख दिए आज पूरे बिश्व में लोग वहां देशों की उम्र धल रही है डलाओ पर है तब भारत योवान की तरफ उरजावान होकर के बढ़ रहा है कितने बड़े गवरों का कालखंड है कि आज तीस साल की कम आयू की जन संख्या दुनिया में सरवादी कहीं है तो ये मेरे भारत मा की गोद में है ये मेरे देश में है आटीस साल चे कम उमर की नवजवान हो मेरे देश के पास हो कोटी कोटी भुजाएं हो कोटी कोटी मस्तिस्क हो कोटी कोटी सपने कोटी कोटी संकल्प हो तो भाई यों भेरो मेरे पिये परिवार जनो हम इच्छित परणाम प्राप्त करके रह सकते हैं मेरे प्यारे पिरवार जनो देश का भागय ऐसी घटनाएं बदल देती है यह सामर्त देश के भागय को बदल देता है भारत एक हजार साल की गुलामी और आने वाले एक हजार साल के भव्य हारत के बिच में पड़ाओ पर हम खड़े हैं एक ऐसी संदी पर खड़े हैं और इसलिए अब हमें नरुकना है न दुविधा में जीना है अजल लग झाल के भागय कुला है भापय को बना है भात एक हैं और एक हमें एक हैं आपे पर खड़े हैं जीना है भागय को बना है